हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो आज फिर मैं लेकर आई हूँ आपके लिए नई kitchen tips एंड आइडियाज़। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मेरी पहली टिप है इस तरीके से ये बटन को लेकर। तो फ्रेंड क्या होता है कि जब कभी हम ऐसे बटन लेते हैं, हम बॉक्स में डायरेक्ट डाल देते हैं और ये आपस में मिक्स हो जाते हैं, जिनको हमें ढूंढना है ना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो आपको क्या करना है, देखिए आपको लेनी है सेफ्टी पिन और इस तरीके से है ना आपको अपने बटन को ऑर्गेनाइज़ कर लेना है। सेफ्टी पिन के अंदर ही आसानी से डल जाएंगे और आपको इधर उधर ढूंढने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो देखिए यहाँ पर जितने भी बटन हैं मैं उनको एक सेफ्टी पिन में डाल रही हूँ। आप चाहो तो अलग-अलग कलर की सेफ्टी पिन, कलर के जो बटन है उनको सेफ्टी पिन में डालकर अलग-अलग कलर के से भी रख सकते हो। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये जितने भी तीन कलर के थे बटन मैंने इकट्ठे करके इसमें डाल दिए हैं। तो आप इस तरीके से बनाकर अपने बॉक्स में रख सकते हो। तो आइडिया अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट टिप में देखिए फ्रेंड्स, kitchen में हम हरी मिर्च तो यूज़ करते ही हैं, लेकिन जब कभी भी हम हरी मिर्च को क्या करते हैं, ऐसे काटते हैं चाकू से, तो ये तो हमारा रेगुलर काम ही होता है। और कई बार तो हरी मिर्च इतनी ज़्यादा तेज़ होती है ना, उसको काटने के बाद ये हाथ के ऊपर इसके दाने लग जाते हैं, जिससे कि इस हमारे हाथों के अंदर जलन लग जाती है। और जहाँ कहीं भी हम हाथ लगाते हैं चेहरे पर या कहीं भी, तो उस वहीं पर भी जलन शुरू हो जाती है। तो आपको क्या करना है, देखिए इसको हटाने के लिए, जलन को मिटाने के लिए आपको लेना है ठंडा दूध, और ठंडा दूध लेके ना थोड़ा सा अपने हाथों के ऊपर लगा लेना है। हरी मिर्च की जो जलन ना उसमें आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। इसको हल्का सा लगा लेना है और फिर इसके बाद आपको अच्छे से हैंड वॉश कर लेने हैं साबुन से, तो बिल्कुल भी जलन नहीं होगी। नेक्स्ट टिप में देखिए फ्रेंड, यहाँ पर लिया है मैंने आटा। तो जब कभी भी हम ऐसे आटा लेते हैं या बेसन लेते हैं तो उसको क्या करते हैं, देखिए दो बर्तन में डालने के लिए ना ऐसे हाथ से लेते हैं और इसको डाल देते हैं, जिससे कि हमारा हाथ भी ख़राब हो जाता है, या फिर चम्मच से भी डालते हैं। लेकिन आज मैं आपको इसको डालने का एक अलग से तरीका बता रही हूँ। तो देखिए हमारे पास ऐसे ये ब्लेंडर सो होता ही है फेंटने वाला, तो आपको देखिए इस तरीके से सीधा इसको डालना है आटे के अंदर या बेसन में, और इस तरीके से आपको छिड़क देना है दूसरे कंटेनर में। तो आपको देखिए इस तरीके से आप डालोगे ना तो आपके हाथ भी नहीं ख़राब होंगे और अच्छे से ये अपने दूसरे बर्तन में आसानी से डाल भी लोगे। तो इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो कैसा लगा आइडिया? अगर अच्छा लगा है तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट में देखिए फ्रेंड्स, अब तो गर्मी आ ही गई है और ज़्यादा तेज़ वाली गर्मी तो आ ही गई है, स्टार्ट हो ही गई है और फ्रिज के अंदर पानी रखना भी हमने शुरू कर दिया है ठंडा। तो लेकिन क्या होता है कि जब कभी भी हम ऐसे बड़ी जो बोतलें होती है ना पानी की फ्रिज के अंदर रखते हैं ना, तो जो फ्रिज की ट्रे होती है ना वहाँ से ये फिसल कर वापस आ जाती है और फिर दोबारा रखते हैं, फिर फिसल कर ये वापस आ जाती है। तो इसको रखने का एक मैं आपको आइडिया बता रही हूँ। जब कभी भी आप ऐसे फ्रिज में अपनी बोतल रखें ना, बोतल को रखने के से पहले आपको लेने हैं दो रबड़ बैंड और इस बोतल के ऊपर इनको चढ़ा देना है। इसको चढ़ाने से क्या होगा कि एक तो इससे है ना आपकी ट्रे के ऊपर जब बोतल रखोगे ना रबड़ बैंड की वजह से वो ग्रिप बन जाएगी और बार बार फिसल कर आगे की साइड नहीं आएगी। जैसे पहले आती थी ना बोतल फिसल कर, वैसे नहीं आएगी। तो एक बार इस तरीके से रबड़ बैंड लगाकर बोतल का यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। नेक्स्ट टिप में देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ली है प्रेस। तो कई बार क्या होता है कि हम प्रेस को यूज़ करते हैं और उसकी वायर को है ना जब तक ये ठंडी नहीं होती ऐसे ही रख पड़ी रहती है। और इसकी वायर को भी ज़्यादातर क्या करते हैं कि प्रेस के ऊपर ही लपेट करना इस तरीके से मोड़ कर हम लगा कर रख देते हैं, जिससे कि ये प्रेस की वायर बहुत जल्दी से ख़राब हो जाती है और इसमें बीच बीच में क्रैक भी लग जाते हैं। तो आपको क्या करना है, देखिए जैसे मैं फ़ोल्ड कर रही हूँ ना इसकी वायर को अच्छे से इस तरीके से फ़ोल्ड कर लेना है। फ़ोल्ड करने के बाद आप क्या करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे पास ऐसे रबड़ बैंड तो होते ही है, आपको लेना रबड़ बैंड और इस तरीके से लगा देना है। और एक चीज़ और बताती हूँ मैं, देखिए ये लिया है मैंने क्लचर और इसको भी इससे अच्छे से सेट कर दूँगी। तो ये इधर उधर इसका जो वायर है वो गिरेगा नहीं और एक ही जगह सेट रहेगा। तो कैसा लगा आइडिया? अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट टिप के अंदर यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि हरी मिर्च को आप बिना हाथ लगाए कैसे काट सकते हैं। तो कई बार क्या होता है कि हरी मिर्च बहुत ज़्यादा तेज़ होती है, लेकिन काटने के बाद ना हमारे हाथों में उसकी जलन रह जाती है। तो आपको क्या करना है, देखिए आपको लेना है इस तरीके से फोक तो हमारे घर में होता ही है kitchen में। आपको हरी मिर्च को पीछे की से इसकी डंठल को हटाकर इसके अंदर लगा देना है जैसे मैंने लगाया है। और सिंपल सा बस जितनी भी हरी मिर्च आपको काटनी है ना वो सारी हरी मिर्च आपको काट लेनी है, जैसे मैं काट रही हूँ वैसे। तो आप फोक की मदद से आसानी से हरी मिर्च को काट लोगे और आपके हाथों के ऊपर हरी मिर्च बिल्कुल भी लगेगी नहीं और जो जलन पहले होती थी दिक्कत हरी मिर्च से वो बिल्कुल भी नहीं होगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने कितनी आसानी से हरी मिर्च को काट लिया है। आप भी इस तरीके से हरी मिर्च को आसानी से काट सकते हैं। तो नेक्स्ट टिप के अंदर देखिए फ्रेंड्स, फ्रेंड्स, जब कभी भी हम चाय पत्ती लेकर आते हैं ना तो उसको डायरेक्ट कंटेनर में हम डाल देते हैं। अब से आपको ऐसे नहीं करना है। ये डायरेक्ट कंटेनर में डालने से पहले ना आपको चाय पत्ती को अच्छे से छान लेना है। छानना क्यों है अभी मैं आपको बताती हूँ। क्योंकि फ्रेंड देखिए, चाय पत्ती है ना, क्या होती है कि जो उसके मोटे वाले दाने होते हैं वो तो हमारी सेहत के लिए अच्छे होते हैं, लेकिन जब इसको छानने के बाद इसका जो ये पाउडर सा निकलता है ना, ये हमारी हेल्थ के लिए बिल्कुल भी सही नहीं होता है। आपको क्या करना है, चाय पत्ती को छानने के बाद इसका जो पाउडर है इसको निकाल लेना है और इसको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है चाय के अंदर। आपको इसको फेंकना भी नहीं है। आप इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं, आप क्या कर सकते हैं, इसको ले जाकर आप अपने गमलों में डाल दीजिए। तो ये आपके गमलों की ग्रोथ को बढ़ाने में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी। तो इस तरीके से चाय पत्ती को आप यूज़ करने से पहले ना ये काम ज़रूर कीजिएगा। अगर आप अपनी फैमिली की हेल्थ को अच्छा करना चाहते हैं तो आप इस तरीके से पहले इसका पाउडर को अलग से निकाल लीजिएगा। तो कैसी लगी टिप्स, अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट टिप। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर लिए मैंने ये कील। तो देखिए इस तरीके से आपके पास जो भी कील है आप ले लीजिए। तो आज ये टिप आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। और आपको लेना है नींबू, और इन नींबू के अंदर ना इस तरीके से कील को फंसा लेना है। तो आपके पास जितनी भी कील है आप वो ले लीजिए। तो ये टिप आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है फ्रेंड्स। इस तरीके से नींबू के अंदर कीलों को अच्छे से लगा लेना है। तो फ्रेंड्स, I hope आज की टिप्स एंड ट्रिक्स आपको पसंद आई होगी। कौन सी टिप आपको सबसे अच्छी लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से मैंने ये बना लिया है और इससे क्या होगा, आपको इसको थोड़ी देर के लिए रख देना है। तो फ्रेंड देखिए जो ये मेरी कील थी इनके अंदर बहुत ज़्यादा जंग लगी हुई थी। तो आप क्या कर सकते हैं, नींबू के अंदर इन कीलों को इस तरीके से लगाकर छोड़ दीजिए। जितनी भी जंग लगी होगी ना वो सारी जंग निकल कर बाहर आ जाएगी। या फिर आप अपने जैसे औजार होते हैं, टूल्स होते हैं, उनके ऊपर भी इन नींबू को छिड़क के थोड़ी देर रख दोगे ना तो सारी जंग निकल जाएगी। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप नींबू से अपने जो टूल्स हैं, कील्स हैं, उनकी सारी जंग को निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस टिप्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये आइडिया कैसा लगा और कहाँ से आप मेरी वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपका सपोर्ट ही मुझे मोटिवेट करता है। तो देखिए थोड़ा थोड़ा सा जंग निकलना शुरू हो गया है, इसको थोड़ी देर और रखोगे ना तो सारी जंग निकल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching. Bye bye friends.